हेलो बच्चा party, welcome to the class. My name is Harsh and I am your business studies mentor. बेटा हम लोग कर रहे थे consumer protection वाले चैप्टर को खत्म और ये है उसका पार्ट नंबर टू, जहां पे हम डिस्कस करने वाले हैं consumer protection से रिलेटेड और क्या-क्या कानून है, इनको हम आज कवर करने वाले हैं। एक कानून तो आपने पहली वाली वीडियो में देखा, consumer protection act 1986, सीयूईटी में आता है consumer protection act 2019। चौथी वाली वीडियो में बताऊंगा कि दोनों में फर्क क्या है और क्या आपके लिए सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी कवर कर लेना। पहली वाली भी इंपॉर्टेंट है, उसको भी कवर कर लेना। यह है पार्ट नंबर टू, जहां पे हम और consumer protection act के अलावा कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए और भी कानून बने, उन कानूनों के बारे में हमें जानना है कि वो कौन-कौन से कानून है। तो टोटल आपको दस कानून मैं आपको बताने वाला हूं आज की इस क्लास में। तो भैया अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो और पढ़ना कर दो शुरू। ठीक है भाई, तो सबसे पहले बेटा हम यहां पे देखते हैं कंज्यूमर्स जो है ना, हमारे कंज्यूमर्स को हिंदी में बोलते हैं बेटा उपभोक्ता। उपभोक्ताओं के पास और भी कई सारे कानून हैं लीगल मदद के लिए, जिसमें से सबसे पहला कानून के बारे में मैंने आपको बताया consumer protection act 1986। ये जो कानून है, ये जो लॉ है, ये ऑफर करता है प्रोटेक्शन यानी कि सुरक्षा, किसके against? Defective goods, deficient services, यानी कि अगर आप कोई गुड खरीदते हो और वो खराब निकलता है, सर्विस खरीदते हो और वो खराब निकलती है, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट भी आपको मुझको प्रोटेक्ट करता है ये कानून। अनफेयर यानी कि कोई भी मैल प्रैक्टिस है, कोई भी गलत गतिविधि हो रही है तो उसके अगेंस्ट भी हमको ये सुरक्षित करता है। कंज्यूमर्स का एक्सप्लॉयटेशन बिल्कुल भी नहीं होने देता है ये कानून, है ना, शोषण कंज्यूमर्स का रोकता है। तो ये जो consumer protection act 1986 है, ये ऑफर करता है हमको प्रोटेक्शन डिफेक्टिव गुड्स से, डिफेक्टिव सर्विसेज से, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस से और कंज्यूमर्स के एक्सप्लॉयटेशन से। Courts have been established under this law to provide the benefits to the consumers by protecting their rights. इस लॉ के अंदर कोर्ट्स को एस्टैब्लिश किया गया जिनको हम district forum, state commission, national commission भी बोलते हैं। ठीक है, यहां पे लिखा हुआ है district forum, state commission and national commission भी बोलते हैं इसको, है ना। आ, ये तीन अलग अलग है, इनके बारे में कहां बात होगी, लास्ट जो हमारा पार्ट है ना, पार्ट नंबर फोर रिड्रेसल एजेंसीज, वहां पे हम लोग बात करने वाले हैं। अब यहां पे ये चीज समझो यार, consumer protection act 1986 में बना था और बेसिकली कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ओवरऑल एक एक्ट बना है, कानून बना है, है ना। ये हो गया सबसे पहला नंबर का एक्ट। दूसरे नंबर पे आता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। अब देखो यार, हमारे देश में बहुत सारे तरीके के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, जैसे कि मैं कहूं तो भाई मैरिज का कॉन्ट्रैक्ट, मैरिज का है ना एग्रीमेंट, फिर डाइवोर्स होता है, मतलब शादी अगर टूटती है तो रेंट एग्रीमेंट बनता है, आपके यहां कोई किराएदार रहने आ रहा है, आपने उससे कॉन्ट्रैक्ट करा लिया। दुनिया भर के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, दुनिया भर के। आप जॉब करने जाओगे वहां पे आपको कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ेगा। आप शाहरुख खान से पूछ लीजिए, वो जब मूवी करते हैं तो जिस डायरेक्टर या जिस प्रोड्यूसर की मूवी कर रहे हैं उससे कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं, है ना। कोई शो आप करेंगे, बिग बॉस अगर आप करने जाएंगे वहां पे कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा। दुनिया में हर तरीके के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली एक लीगल एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट यानी कि हम दो पार्टीज इसमें एग्री कर जाएं और वो जब कानून की नजरों में वैलिड हो जाता है तो उसे हम लोग कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। उन कॉन्ट्रैक्ट के लिए और दोनों पार्टीज के राइट्स की प्रोटेक्शन करने के लिए कानून बना। अब ये कानून यहाँ पे तो दो लाइन का लिखा है, लेकिन बेटा ये कानून है बहुत बड़ा। इस पूरे कानून का नाम क्या है? ICA 1982, Indian contract act 1982। लेकिन आपके सिलेबस के लिए इतना ही काफी है। क्या लिखा हुआ है यहां? इस कानून में सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लिखी हुई हैं आ, किन पार्टीज की? कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज की। कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज यानी कि वो दो पार्टीज जो कॉन्ट्रैक्ट एक साथ कर रही हैं। जैसे मान लीजिए शाहरुख खान है और करण जौहर है, तो शाहरुख खान ने करण जौहर के साथ जो है कॉन्ट्रैक्ट में जो है साइन किया है, तो करण जौहर और शाहरुख खान दोनों के ही राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को प्रोटेक्ट करता है ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1982। कोई पार्टी अगर किसी पार्टी के साथ गलत करती है ना, तो इसमें यह कानून काम आता है। This act also explains the conditions under which the aggrieved party can move to the to against the defaulting party. देखो बेटा, एग्रीव्ड पार्टी यहां पे वो है जिसके साथ गलत हुआ है और डिफॉल्टिंग पार्टी यहां पे वो है जिसने गलत किया है। तो वही लिखा हुआ है भाई, इस पूरे कानून में टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह लिखी हुई है कि कब कब एग्रीव्ड पार्टी को डिफॉल्टिंग पार्टी जो है, एग्रीव्ड पार्टी को डिफॉल्टिंग पार्टी भी कहा जाएगा। ठीक है, एग्रीव्ड पार्टी को डिफॉल्टिंग पार्टी के खिलाफ केस लड़वाया जाएगा, वो कौन कौन सी कंडीशंस है, ये सारी चीजें यहां पे लिखी हुई हैं। कब कब नहीं करवाया जाएगा ये भी लिखा हुआ है। फिर आता है बेटा आपका sales of good act, number three पे है, तीन पे है, सेल्स ऑफ गुड एक्ट 1930। तो भैया 1930 में, यानी कि भारत के आजाद होने से पहले ही, 1947 में भारत आजाद हुआ, उससे पहले ही 1930 में एक कानून बना जिसका नाम था सेल्स ऑफ गुड एक्ट। ये एक्ट प्रोवाइड करता है प्रोटेक्शन सेलर और बायर को। देखो बेटा, सेलर यानी कि सामान बेचने वाला, बायर यानी कि सामान खरीदने वाला, यहां पे तो दो ही पार्टीज हैं, तो दोनों के राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को प्रोटेक्शन मिलती है। This act provides protection to the buyer in case the goods purchased are not according to the conditions of the sale, है ना। मान लो कि एज अ मान लो एज अ बायर मैंने 100 यूनिट शर्ट मंगाई, सफेद शर्ट, ठीक है, और सेलर ने मुझे दे दी काली शर्ट, मुझे क्या चाहिए? सफेद शर्ट। बेटा मेरे साथ गलत हुआ, अब अगर सेलर मेरी बात नहीं सुनता है तो मैं कोर्ट में जा सकता हूं। किस आ, कानून के तहत मुकदमा लड़ा जाएगा? सेल्स ऑफ गुड एक्ट 1930 के तहत मुकदमा जो है लड़ा जाएगा। ये किसकी प्रोटेक्शन के लिए है? मेरी प्रोटेक्शन के लिए ही है। यहां पे दो पार्टीज कौन है? एक सेलर है, एक बायर है। अब ऐसे ही बेटा मान लीजिए कि सेलर है कोई, है ना, और उसने आ, आपने सामान ले लिया, तो उसका अधिकार क्या बनता है कि उसको पैसे दिए जाएं। अगर आप पैसे नहीं दोगे तो वो आपके सामान को वापस भी कर सकता है और जब्त भी कर सकता है, यानी कि राइट ऑफ लीन। ऐसी कुछ चीजें होती हैं जो यहां पे लिखी होती है टर्म्स एंड कंडीशन।
फिर बात करते हैं बेटा नेक्स्ट जो है कानून की, जिसका नाम है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955। एक कमोडिटी एक्ट बनाया गया। एसेंशियल कमोडिटी का मतलब होता है जरूरी और बेसिक चीजें, जैसे गेहूँ, चावल, रोटी, दाल, चने, सरसों का तेल, नमक, है ना, ये सारी चीजें क्या है बेटा, एसेंशियल कमोडिटीज है। सरकार ने देखा कि अगर भैया कोई पिज्जा नहीं खाएगा तो कमजोर नहीं हो जाएगा, लेकिन गेहूँ चावल सबको मिलना चाहिए। तो सरकार ने क्या किया, एक कानून बनाया 1955 में, जिसके तहत इस ऐसे कमोडिटीज जो कि एसेंशियल कमोडिटीज है, जैसे नमक एक एसेंशियल कमोडिटी है, गेहूँ, चावल, दाल, चने, सरसों का तेल, ये सारी एसेंशियल कमोडिटीज है। तो सरकार ने इसके प्रोडक्शन पे, इसके सप्लाई पे और इसके डिस्ट्रीब्यूशन पे क्या कर दिया, थोड़ा कंट्रोल किया। सरकार ने थोड़ा शिकंजा कसा। प्रोडक्शन यानी कि पैदावार, सप्लाई यानी कि बांटना, और डिस्ट्रीब्यूशन समझ रहे हो, exchange. Control over the tendency to increase the prices. अब देखो बेटा, सरकार कहती है कि भैया देखो पिज्जा तुम 2000 का बेचो, हमसे फर्क नहीं पड़ता है, pizza is not a essential commodity. तुम एसी 25,000 की बेचो, हमें फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन कम से कम खाने पीने का सामान तो इतने में बेचो जितना हमारा आम आदमी खरीद पाए और भूखा ना मरे, ठीक है ना। तो सरकार क्या करती है, इस एक्ट के तहत इनके प्राइसेस को कंट्रोल भी करती है, और सरकार कंट्रोल करती है अनसोशल एक्टिविटीज पे, जैसे कि प्रॉफिटेरिंग यानी कि गलत तरीके से प्रॉफिट कमाना, है ना, कोई होर्डिंग लगाना या ब्लैक मार्केटिंग करना ऐसे सामानों की, ये सब कानूनन अपराध है। कहां लिखा हुआ है, एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955 में लिखा हुआ है। Point number five, the agriculture produce grading and marketing act 1936, है ना, agriculture produce grading and marketing act. अब यहाँ पे यह कहा जा रहा है कि हर एग्रीकल्चर से पैदा होने वाली चीज की आपको ग्रेडिंग करनी चाहिए, उनकी क्वालिटी के हिसाब से आपको उनको ग्रेड देने चाहिए। Under this act there is a provision to check the quality of agricultural produce. इस एक्ट के तहत एक प्रोविजन है कि आपको जो भी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, जो भी आप एग्रीकल्चर के माध्यम से प्रोड्यूस कर रहे हो, उसकी क्वालिटी क्या करो भैया, पहले ही चेक कर लो। उसके बाद क्वालिटी के हिसाब से आप उनको सेपरेट कैटेगरीज में डिवाइड कर दो। कहा जा रहा है कि जैसे ही एग्रीकल्चरल फसल हो वैसे ही क्या करो, उनकी क्वालिटी को आप चेक करो और चेक करने के बाद सेपरेट कैटेगरीज में डालो according to the standards. Standards के अकॉर्डिंग अलग-अलग कैटेगरी में डाल दो। जैसे मैं कहता हूँ कि भाई मेरे पास एक शर्ट है तो ये स्मॉल साइज की है, ये मीडियम साइज की है, ये लार्ज है, ये एक्सेल है, ये डबल एक्सेल है और ये ट्रिपल एक्सेल है। तो मैंने क्या किया, मैंने भाई सारे कुछ शर्टें यहाँ डाल दी, कुछ कुछ शर्टें यहाँ डाल दी, कुछ शर्टें यहाँ डाल दी, कुछ शर्टें यहाँ आ गई, कुछ शर्ट यहाँ आ गई और कुछ शर्ट यहाँ आ गई। इससे क्या हुआ, मैंने अपने सामान को अलग-अलग क्वालिटीज, अलग-अलग साइजेस, शेप्स के, शेप्स के जो है अकॉर्डिंग क्या कर दिया, ग्रेड कर दिया। वैसे ही जब हम एग्रीकल्चर, देखो शर्ट कोई एग्रीकल्चर प्रोड्यूस तो है नहीं, शर्ट तो हम खुद बना रहे हैं। ऐसी जब आप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को बांटते हो तो उसे हम लोग किस कानून के अंदर देखते हैं, agriculture produce grading and marketing act 1937।
छठा छठा आता है बेटा आपका जो कानून आता है वो आता है प्रिवेंशन ऑफ फूड अडल्ट्रेशन। बेटा अडल्ट्रेशन का मतलब होता है मिलावट, और ये कानून बना है कि फूड में, खाने में मिलावट को रोका जाए। 1954 में बना था। This act protect consumers interest against weighing, less weighing and measuring and adulteration. बेटा अडल्ट्रेशन मतलब समझते हो ना, मिलावट। तो भैया मिलावटी खाने से अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप इस कानून के तहत सामने वाली पार्टी के ऊपर मुकदमा दर्ज कर सकते हैं, शिकायत दर्ज कर सकते हैं, आपको इसी कानून के तहत न्याय मिलेगा। ठीक है। The standards of weights and measures. अब देखो बेटा वेट्स और मेजर्स के स्टैंडर्ड बनाए गए किस कानून में, 1986 में। वेट्स और मेजर्स समझते हो ना, वेट है ना, जैसे कि आ, किलो, किलोग्राम, ग्राम, लीटर, मिलीलीटर, है ना, ये सारी चीजें। मेजर्स यानी कि कितना मेजर, किलोमीटर में मेजर कर रहे हो या मीटर में मेजर कर रहे हो। तो मेजर्स और वेट्स के लिए भी एक कानून बना हुआ है ताकि आपको कोई भी गलत या कम सामान तोल के ना दे। आपको तोल, आ, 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 मतलब आप मेजर कर रहे हो अगर तो दो किलो मिठाई ले रहे हो तो दो किलो ही दी जाए। अगर पाया गया कि वो आपको कम मिठाई तोल के देता था तो इसी कानून के अंदर आपको जो है इंसाफ मिलेगा। तो लेस वेइंग एंड मेजरिंग यहां भी हम लोग चेक करते हैं। ये हो गया भाई सेवन। आठवें पे आते हैं द ट्रेडमार्क एक्ट 1999। क्योंकि आप consumer protection पढ़ रहे हो ना मुझसे, तो इसका मतलब कि आपने मुझसे क्या पढ़ा होगा, मार्केटिंग पढ़ा होगा। तो ट्रेडमार्क के बारे में अगर सबसे पहले आपको और जानना है तो आप बेटा मार्केटिंग पे जाओ, मार्केटिंग वाले वीडियो पे जाओ। मार्केटिंग पे जो है आपको दिख जाएगा प्रोडक्ट, ठीक है, और प्रोडक्ट के अंदर आपको मैंने ट्रेडमार्क पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो आप अगर मार्केटिंग वाला कवर करते हो तो प्रोडक्ट और ट्रेडमार्क भी आपको नजर आ जाएगा, वहां पे आप समझ सकते हो कि ट्रेडमार्क होता क्या है। ट्रेडमार्क एक्ट 1999 बना गया ताकि आप ट्रेडमार्क का गलत इस्तेमाल ना कर सके, कोई भी रॉन्ग यूज ट्रेडमार्क का ना हो सके, तो यह भी कानून यहां पे बना हुआ है। फिर आगे आ गया कंपटीशन एक्ट 2002। देखो बेटा पहले जमाने में एक एक्ट चलता था जिसका नाम था एमआरटीपी एक्ट। आ, क्या साल साल था भाई, साल था 1969। एक कानून बना था monopolies and restrictive trade practices act 1969, उसको रिप्लेस करके बना दिया गया है, has replaced the competition act 2002। इसको बंद कर दिया गया और एक एक्ट आया जिसका नाम था कंपटीशन एक्ट। एक एक्ट था जिसका नाम था कंपटीशन एक्ट 2002। समझ गए बात को? अब देखो मोनोपोली का क्या मतलब होता है तो आप जानते हो, जैसे इंडियन रेलवेज की ट्रेनों में मोनोपोली है, अगर कोई टिकट 300 का है तो 300 में भी बंदा खरीद रहा है, अगर वो टिकट 3000 का भी हो जाएगा तो भी बंदा खरीदेगा। क्यों? क्यों मैंने ऐसा कहा? क्योंकि बेटा रेलवे जो है वो मोनोपोली में है। आपके पास ट्रेन से सफर करने के अलावा अगर और कोई ऑप्शन नहीं है तो आप इंडियन रेलवेज की टिकट ही खरीदोगे।
ठीक है। This act provides protection to the consumers against the activities hindering competition by businessmen in the market. यानी कि अगर कोई भी बिजनेसमैन गलत तरीके से धंधा मार्केट के अंदर कर रहा है तो कंपटीशन एक्ट 2002 कहता है कि भैया कंपटीशन करो, हेल्दी कंपटीशन करो, अनहेल्दी कंपटीशन ना करो। यहाँ पे अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर जियो ने भी तो यही किया है ना, एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन सब लोग चल रहे थे, जियो ने आया और फ्री, फ्री में सिम जो है बेचना शुरू कर दिया। फ्री में तो कोई भी चीज नहीं बेची जा सकती है बेटा सर मोनोपोली के हिसाब से। ऐसे तो अगर आप फ्री में सामान देने लगोगे तो मोनोपोली गेन करना बहुत आसान हो जाएगा, और जो, जो कि जियो ने कर भी लिया। तो बेटा बिल्कुल मैं आपको बताता हूँ कि कंपटीशन प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने, सीसीपीए ने इनके ऊपर जाँच भी बैठाई थी। हालाँकि जो केस के रिजल्ट थे वो आप जानते हो फेवरेबल थे रिलायंस के प्रति, जो भी उनका केस वगैरह रहा हो, ठीक है। अच्छा, लास्ट में आता है एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सारे बच्चों के लिए, वो है बीआईएस यानी कि bureau of Indian standard act 1986, है ना। इसको हम लोग शॉर्ट में बीआईएस भी बोलते हैं, है ना। अब ये बीआईएस क्या है जरा एक बार देख लेते हैं। इस एक्ट के तहत बहुत सारे इंडियन स्टैंडर्ड्स के जो मार्क्स हैं वो बनाए गए, ठीक है। आ, सबसे पहले अलग-अलग प्रोडक्ट के, अलग-अलग प्रोडक्ट के क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को चेक करता है ऐसे मार्क्स। जैसे मान लीजिए कि किसी सामान पे कोई बीआईएस का मार्क है तो इसका मतलब इस पेन की क्वालिटी बहुत अच्छी है, नहीं है तो समझ लीजिए खराब है, है ना। इसका मतलब यह दिखाता है कि it shows that the product happens to be of high quality, कि प्रोडक्ट क्या है भाई, हाई क्वालिटी का प्रोडक्ट है। Okay, option number B, it hears a complaint of consumers against ISI mark products. ठीक है, कंज्यूमर्स का कंप्लेंट आता है अगर कि भैया आईएसआई मार्क प्रोडक्ट है और वो प्रोडक्ट तब भी खराब है, तो अगर जिस कानून के तहत आपको इंसाफ मिलेगा वो होगा ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, क्योंकि जहाँ पे आईएसआई का मार्क लग गया वहाँ पे क्वालिटी का कोई समझौता नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी अगर आपको लग रही हो कि हमारी जो क्वालिटी है वो खराब है, तो आप इसी bureau of Indian standard act के तहत केस दर्ज करा सकते हैं कंपनी के ऊपर। और इसके लिए यहाँ पे ग्रीवियंस सेल भी बनाया हुआ है, यानी कि शिकायत करने का एक अलग से सेल बनाया हुआ है। लेकिन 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 सर आपने ये तो बता दिया ये मार्क्ड प्रोडक्ट होते हैं, लेकिन ये मार्क प्रोडक्ट होते कौन से हैं सर? ये कौन से प्रोडक्ट हैं जो मार्क्ड होते हैं और ये कौन से मार्क होते हैं और वो प्रोडक्ट कौन से होते हैं, मैं आपको बताऊँगा बिल्कुल। तो चलिए देखिए, तो ये द, ये दस कानून तो हो गए। हाँ भाई, सबसे पहले बात करता है बीआईएस जागो ग्राहक जागो की। जागो ग्राहक जागो का बेटा मतलब होता है लेट द बायर बीवेयर। जो बायर है ना, जो सामान खरीद रहा है, मान के चलेंगे कि वो अवेयर है कि वो क्या खरीद रहा है, वो कितने रुपए का सामान खरीद रहा है, एक्सपायरी वगैरह देख के खरीदेगा। तो इसे ही हम लोग कहते हैं जागो ग्राहक जागो, है ना। जागो ग्राहक जागो को क्या बोलते हैं, लेट द बायर बीवेयर, कि जो भैया बायर है वो हमारा क्या रह जाए, सावधान रहे, सतर्क रहे।
ठीक है, समझ गए? तो ये जागो ग्राहक जागो की बात हो रही है। अब आइए मैं आपको बताता हूं कि बीआईएस यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के कितने मार्क्स होते हैं। चार मार्क्स आपके सिलेबस में है। बीआईएस हॉलमार्क, मानकः पथ प्रदर्शकः, आईएसआई मार्क, एग मार्क, ये आपके सामने है, फोटो देख लीजिए, और एफपीओ मार्क। ठीक है, अब सवाल ये कि सर ये मार्क तो हो गए चार, किन प्रोडक्ट्स पे इनको लगाया जाता है? बिल्कुल बताऊंगा। सबसे पहले देखिए, अगर कोई इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट है, जैसे ये पानी गर्म करने वाली रॉड है, अगर इसको आपको मार्केट में बेचना है तो आपको आईएसआई सेफ्टी का मार्क लेना पड़ेगा, यानी कि किसी भी इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट और इंसानों की सेफ्टी से रिलेटेड अगर कोई प्रोडक्ट है तो उस पर आईएसआई मार्क लगेगा। जैसे हेलमेट पे भी आईएसआई मार्क लगता है क्योंकि लोगों की सेफ्टी से रिलेटेड है। पानी की रॉड भी थोड़ा खतरनाक चीज है, लोगों की सेफ्टी से रिलेटेड है, तो आईएसआई मार्क जो है लगता है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट है, खतरा हो सकता है करंट वगैरह लगने का। ओके, इसके बाद अगर बात करता हूं मैं एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की, तो उसके ऊपर लगता है एगमार्क, जो मैंने आपको दिखाया। जैसे कि बेटा बात किया जाए मिल्क यानी कि दूध के प्रोडक्ट हो गया, दाल हो गई, वीट प्रोडक्ट हो गया, ब्रेड या गेहूं, ये सारी चीजें, ग्राम फ्लोर हो गया, होल स्पाइसेस मसाले हो गए, लाल मिर्च, इलायची, धनिया पाउडर, ये सारी चीजें, है ना, चावल हो गए, वेजिटेबल ऑयल हो गए, सीडलेस टैमरिंड हो गए, जैसे अदरक वगैरह हो गई, धनिया वगैरह हो गई, हनी यानी कि शहद, और ये टॉपियाको सागो करके कुछ होगा। खैर इतना समझ लो कि एग्रीकल्चर से एग्रीकल्चर से निकलने वाले जितने भी प्रोडक्ट हैं सभी पे हम एग मार्क लगवाते हैं। ठीक है, बीआईएस का ये भी होता है। एक बार और दिखा देता हूं एग मार्क देखने में कैसा लगता है, ऐसा लगता है भाई, देख लो, है ना। ओके, फिर आता है एफपीओ। एफपीओ लगता है बेटा खाने पीने के सामान पे, जो कि पैकेट बंद सामान होते हैं, जैसे कि tomato puree, tomato sauce, soya sauce, chilli sauce, squash, Rooh Afza, ये जितने भी खाने पीने के आइटम होते हैं इन पे लगता है फूड प्रोसेस ऑर्डर यानी कि एफपीओ मार्क, जो मेरे पीछे आपको नजर आ रहा है। ठीक है, last but not the least वो है बेटा हमारा हॉल मार्क, बीआईएस हॉल मार्क, जिसका एक स्लोगन है मानकः पथ प्रदर्शका। ठीक है, और ये देखिए, जैसे मान लीजिए ये एक सोने का कंगन है, तो सोने के कंगन के ऊपर यहां पे कहीं आपको बीआईएस का लोगो दिखेगा, आपको नंगी आंखों से नहीं दिखेगा, आपको उसके लिए मैग्नीफाइंग ग्लास लगाना पड़ेगा। ये नंबर लिखा होता है कि गोल्ड की प्योरिटी का पता लगे, ये नंबर लिखा होता है कि गोल्ड वगैरह को कहां पिघलाया गया है, ज्वेलरी, जिस ज्वेलरी की दुकान से आप सामान खरीद रहे हैं उनका आइडेंटिफिकेशन क्या है, और किस साल हॉल मार्क लगा है, ये भी आपको यहां से पता लग जाएगा। यानी कि उसी ज्वेलरी प्रोडक्ट के ऊपर ये सारी चीजें लिखी होती हैं, और जब भी ज्वेलरी ले तो हॉल मार्क देख के ले, उसी से आपकी गोल्ड, सिल्वर, डायमंड जो भी ले रहे हैं उसकी प्योरिटी का पता लगता है। तो ये हो गए भाई हमारे मार्क। आईएसआई मार्क लगता है बेटा इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट के ऊपर, और जो भी ह्यूमन सेफ्टी से रिलेटेड प्रोडक्ट है, जैसे इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट या हेलमेट वगैरह।
एफपीओ लगता है खाने पीने के सामान के ऊपर, एगमार्क लगता है एग्रीकल्चरल सामानों के ऊपर, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट के ऊपर, और आ, सोने के कंगन वगैरह पे आप देखोगे ज्वेलरी वगैरह पे लगता है आपका आ, ये हॉल मार्क वगैरह। अब देखो बेटा यहाँ पे एक बात समझने वाली है कि ये सारे क्वेश्चंस आपके बोर्ड्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और सीयूईटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये सारी चीजें आपको बोर्ड्स में भी पूछी जाएंगी और सीयूईटी में भी पूछी जाएंगी। तो बच्चा पार्टी क्लास कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये हो गई बेटा आपकी consumer protection की part number two, and next part आने वाला है थ्री और फोर, तो वो भी फटाफट से इसी चैनल से कवर कर लीजिएगा, है ना। और ये पूरी प्लेलिस्ट अब धीरे धीरे कंप्लीट होने वाली है, तो आप हमारी प्लेलिस्ट को भी देखना ना भूलें। Business studies आपको सारी प्लेलिस्ट में मैंने कवर कर दी है, आपके पास एक जगह पे पूरी business studies पढ़ाई गई है, कुछ भी छोड़ा नहीं गया है, जो भी आपके बोर्ड्स और सीयूईटी के लिए रिलेवेंट है, ठीक है बच्चा पार्टी। तो बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और प्लेलिस्ट को देखते रहिएगा। जय हिंद, हैव अ गुड डे।